Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि होलिका दहन के लिए केवल सवा घंटे का मुहूर्त है और होलिका दहन किस समय किया जाएगा और होली की सही तिथि क्या है। तो आइए जानते हैं। रंगों से भरा त्यौहार होली इस बार 24 मार्च को पड़ेगी। 25 मार्च को रंग वाली होली खेली जाएगी। होलिका दहन के दिन 24 मार्च को भद्रा काल सुबह नौ बज के पचपन मिनट से शुरू होकर रात ग्यारह बज के तेरह मिनट तक रहेगा। ऐसे में भद्रा के बाद रात ग्यारह बज के तेरह मिनट पे होली जलेगी। इसके चलते लोगों को देर रात तक होलिका दहन के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। दहन के लिए महज एक घंटा बीस मिनट का शुभ मुहूर्त बन रहा है। अगर हम ज्योतिषाचार्यों की बात करें तो 25 मार्च को होली मनाई जाएगी, जो कि रंगों की होली होगी। होली पर 100 साल बाद चंद्र ग्रहण का योग भी बन रहा है। हालांकि भारत में दृश्यमान नहीं होने से इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। फाल्गुन पूर्णिमा 24 मार्च को होलिका का पूजन होगा। फाल्गुन पूर्णिमा की शुरुआत 24 मार्च को सुबह आठ बज के तेरह मिनट पे होगी। अगले दिन 25 मार्च को सुबह ग्यारह बज के चौवालीस मिनट तक रहेगी। ज्योतिषाचार्यों की बात करें तो होलिका दहन भद्रा के बाद रात ग्यारह बज के तेरह मिनट से लेकर मध्यरात्रि बारह बज के तैंतीस मिनट के बीच होगा। होलिका दहन के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और रवि योग बन रहा है। सर्वार्थ सिद्ध योग सुबह सात बज के चौबीस मिनट से लेकर अगले दिन सुबह छः बज के उन्नीस मिनट तक का है। रवि योग सुबह छः बज के बीस मिनट से लेकर सुबह सात बज के चौंतीस मिनट तक का रहेगा। होलिका की राख को मस्तक पर लगाने का भी विधान है। ऐसा करने से शारीरिक कष्ट दूर होते हैं। होलिका दहन मुहूर्त समय में जल, मौली, फूल, गुलाल तथा डाल व खिलौने की कम से कम चार मालाएं अलग से घर में लाके सुरक्षित रख लेने से अच्छा रहता है। इसमें से एक माला पितरों की, दूसरी हनुमान जी की, तीसरी शीतला माता की तथा चौथी अपने परिवार के नाम की होती है। कच्चे सूत को होलिका के चारों ओर तीन या सात परिक्रमा करते हुए लपेटना चाहिए। फिर लोटे का शुद्ध जल और पूजन की अन्य सभी वस्तुओं को पंचामृत होकर एक एक करके होली को समर्पित करें। रोली, अक्षत व फूल आदि को भी पूजन में लगातार प्रयोग करें। गंध, पुष्प प्रयोग करते हुए पंचोपचार विधि से होलिका का पूजन किया जाता है। पूजन के बाद जल से अर्घ दें। होलिका दहन होने के बाद होलिका में कच्चे आम, नारियल, भट्टे या सप्तधान्य, चीनी के बने खिलौने, नई फसल का कुछ भाग, गेहूं, चना जो भी अर्पित करें।
होली की पवित्र भस्म को घर में रखें, साथ में गुड़ के बने पकवान प्रसाद गणेश जी को भी भेंट कराने से अच्छा घर में तरक्की होती है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।